हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ShreeV Home Plans के इस न्यू वीडियो में। इस वीडियो में आज हम देखने वाले हैं हमारे इस मॉडल के बारे में। ये मॉडल है हमारा 1024 Square feet, मतलब 32 फीट बाय 32 फीट। तो चलिए शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस channel पर न्यू हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना इस channel को। एंड तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। कोई भी घर के कंस्ट्रक्शन से पहले पहला वर्क होता है एक्सकेवेशन का। एक्सकेवेशन के, के करने के बाद हमारा होता है प्लॉट मार्किंग, और प्लॉट मार्किंग के बाद आपका फुटिंग वर्क शुरू हो जाता है। फुटिंग वर्क के बाद आपका मुरुम वर्क, जो मुरुम निकाल देते हैं उसको मुरुम को फिर फुटिंग होने के बाद वापस डाल देते हैं, और फिर होता है हमारा बीम वर्क। तो ये जो है स्टेज हमारा इस वक्त बीम वर्क हो चुका है। तो फिर जैसे कि आप देख रहे हैं हमने पूरा बीम वर्क कर चुका है। बीम वर्क के बाद होता है यहाँ पे मुरुम वापस डालना, जो कि यहाँ पे पीसीसी हो, हो जाती है, जो कि वहाँ पे लेवलिंग कर देते हैं। तो फिर यहाँ पे नेक्स्ट वाले स्टेप पे आप देख रहे हैं यहाँ पे पीसीसी कर दी गई है, और उसके बाद पीसीसी के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है कॉलम का। यहाँ पे आप देख रहे हैं टोटल हमने यूज किए हैं 16 कॉलम, जो आपको देख ही रहे होंगे ये टोटल हमारे 16 कॉलम है। और उसके बाद का कंस्ट्रक्शन होता है बीम वर्क। तो बीम वर्क तो ये सब पूरा आरसीसी वर्क में आ जाता है, जैसे कि आप देख ही रहे होंगे मुरुम के बाद पीसीसी वर्क, पीसीसी के बाद वर्क के बाद कॉलम का वर्क, और कॉलम के बाद यहाँ पे बीम का वर्क। तो इसके साथ ही हमने यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया है स्टेयरकेस। जैसे कि आप देख रहे होंगे यहाँ पे स्टेयरकेस का वर्क भी हो चुका है। तो फिर इसके बाद का वर्क जो है, इसके बाद होता है हमारा स्लैब वर्क। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे स्लैब का कंस्ट्रक्शन वर्क हमने कर दिया है। उसके बाद जो ब्रिक वर्क किया है वो हमने 3 फीट का किया है। 3 फीट का इसलिए किया है क्योंकि आपको ये पता चल, चल सके कि कंस्ट्रक्शन वर्क करते टाइम क्या-क्या करते हैं। यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्क करते टाइम हमने 3 फीट पे यहाँ पे ब्रिक वर्क किया है, क्योंकि इसके ऊपर जो होता है ये विंडोज़ आ जाती हैं हमारे इसके ऊपर, इसके ऊपर विंडोज़ आ जाती हैं। उसके बाद नेंटल आ जाता है, नेंटल के बाद ये स्लैब आ जाता है। तो फिर ये कुछ उस तरह से डिज़ाइन था जिस, जिससे आपको पता चल रहा है कि मतलब बेसिक लेवल पे ब्रिक वर्क कैसा होता है पहले। तो अब मैं आपको इसका पूरा कंस्ट्रक्शन का लुक दिखाने वाला हूँ कि ये घर किस तरह से आपको दिखने वाला है। तो फ्रंट लुक आपका कुछ इस तरह से दिखेगा। आप यहाँ पे एक डिज़ाइन दे सकते हैं अच्छी वाली, जो कि हमने प्लास्टर के बाद करने वाले हैं। तो फिर आप इसका लुक सामने से देख रहे होंगे और लेफ्ट साइड से इसका लुक इस तरह से दिखेगा। लेफ्ट साइड से यहाँ पे आपको थ्री, थ्री विंडो दिखेंगे। एक विंडो है Bedroom का, एक विंडो होने वाला है हॉल का, और एक विंडो है KITCHEN का। उसके बाद बैक साइड से भी यहाँ पे एक टॉप लेवल पे आपको एक विंडो दिखेगा जो कि हमने स्टेयरकेस पे रखा है। और यहाँ पे एक जो विंडो है वो है KITCHEN का। और फिर लेफ्ट साइड पे ये Master Bedroom के दो विंडो दिखेंगे, और इस साइड पे टू, अ, टू Bathroom दिए गए हमने। यहाँ पे Master Bedroom के साथ एक Bathroom अटैच है। तो फिर अभी मैं आपको ये डिज़ाइन लगभग कलर करने के बाद कुछ किस तरह से दिखेगी वो दिखाने वाला हूँ।
कलर करने के बाद ये हमारा घर कुछ इस तरह से लिखेगा। फ्रंट एलिवेशन इसका कुछ इस तरह से है, यहाँ पे आप डिजाइन कर सकते हैं। उसके बाद लेफ्ट साइड से कुछ इस तरह से दिखेगा, बैक साइड से कुछ इस तरह से और राइट साइड से कुछ इस तरह से। चलिए मैं अब इसका डिस्ट्रीब्यूशन जो हमने थ्री बी एच के का डिस्ट्रीब्यूशन किया है वो आपको दिखा देता हूँ। जिसे आप एंटर करेंगे आपको यहाँ पे दिखेगा पोर्च एरिया। ये पोर्च एरिया होने वाला है seven feet by eleven feet two inch. उसके बाद सामने ही हमारा लिविंग प्लस डाइनिंग रूम है। डाइनिंग रूम मतलब हमने यहाँ पे डाइनिंग टेबल यहाँ पे रख करके आप KITCHEN से यूजेस कर सकते हैं। तो फिर यहाँ पे ठीक सामने KITCHEN है। KITCHEN का जो साइज़ है वो, वो है 12 feet by 10 feet 4 inch. LIVING ROOM का साइज़ होने वाला है, अ, 23 feet 9 inch by 8 feet 9 inch. उसके बाद ये Master Bedroom है। Master Bedroom का साइज़ होने वाला है 12 feet by 11 feet 2 inch. और यहाँ पे, अ, जो अटैच टॉयलेट है उसका जो साइज़ मैं आपको बता देता हूँ, उसकी साइज़ होने वाली है 7 feet 3 inch by 4 feet. 7 feet 3 inch by 4 feet का हमारा ये Bathroom होने वाला है। उसके बाद मास्टर ये जो Bedroom है उसका साइज़ मैं आपको बता देता हूँ। इस Bedroom की साइज़ होने वाली है 12 feet by 11 feet 2 inch. Bedroom 3, Bedroom 3 की साइज़ होने वाली है 11 feet by 11 feet 2 inch. तो यही था हमारा आज का प्लान जिसका डिस्ट्रीब्यूशन मैंने आपको बताया। और अगर मैंने STAIR का नहीं बताया आपको तो STAIR का मैं आपको साइज़ बता देता हूँ। STAIR का साइज़ का साइज़ होने वाला है 7 feet by 10 feet 4 inch में हमने STAIR को डिस्ट्रीब्यूट किया है और इसकी वजह से हमें ऊपर जाने के लिए एरिया यूज़ कर सकते हैं आप। तो फिर ये था हमारा आज का प्लान। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thanks for watching.